नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने solar inverter के ऊपर एक्स्ट्रा पैनल लगाना चाहते हैं तो कैसे आप उसके ऊपर solar charge controller लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास है आशा पावर कंपनी का solar charge controller. ये नियॉन सीरीज़ का है और ये नियॉन 80 है, जिसके बारे में मैंने पहले एक डिटेल में वीडियो बनाया है और इसमें उस वीडियो के अंदर इसके बारे में काफ़ी जानकारी आपको दी है, कितने पैनल लगा सकते हैं। हालांकि मैं फिर से आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। ये एक बैटरी से लेकर चार बैटरी के ऊपर काम करता है। प्राइस की बात करें तो लगभग साढ़े चौदह हज़ार रुपये में आपको ये Amazon पे मिल जाएगा। चौदह हज़ार छः सौ रुपये इसकी कीमत रहेगी। और एक बैटरी के ऊपर एक किलो वोट के पैनल लगा सकते हैं, ऐसे ही दो पे दो और तीन पे तीन किलो वोट और चार पे चार किलो वोट। तो ये बात रही इसके बारे में। और अब बात करते हैं कि कैसे आपको इसके ऊपर कनेक्ट करना है और इसका फ़ायदा क्या है।
आज की वीडियो स्पॉन्सर की है Lock The Deal ने, जहां पर रिटेलर और डीलर के लिए बहुत ही फायदे की डील रहती है। Lock The Deal app और website पर आपको Energy category का सबसे बड़ा marketplace देखने को मिलता है। यह है Energy Ka Amazon और यहाँ पर electrical के सभी प्रोडक्ट आपको कम से कम कीमत पर मिल जाते हैं। यहाँ पर इंडिया के सबसे most popular brand Exide, Luminous, Livguard पर आपको हर रोज़ बेहतरीन ऑफर और डील देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको डीलर और रिटेलर के लिए बल्क ऑर्डर पर discount, COD जैसी फैसिलिटी और doorstep delivery मिलती है। Lock The Deal website और ऐप के वैसे तो बहुत फ़ायदे हैं, जिसके बारे में आपको पता चलेगा इस ऐप या website को उपयोग करने के बाद में। यहाँ पर आप किसी भी प्रोडक्ट का मोल भाव अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे और यहाँ पे आपको प्रोडक्ट बताने हैं कितने खरीदने हैं और नीचे आपको उसका एक्सपेक्टेड प्राइस भर देना है और रिक्वेस्ट ऑफर पे क्लिक कर देना है। 24 घंटे के अंदर ही आपको आपके ऑफर की जानकारी दे दी जाती है। तो इंतजार किस बात का, अभी डाउनलोड कीजिए Lock The Deal mobile app को, जिसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
तो फ़ायदे की बात करें तो आप एक्स्ट्रा जो solar charge controller है उसका उपयोग इसलिए कर सकते हैं कि अगर आप मान लीजिए पहले आपने PWM technology का solar inverter खरीदा है और उसे आप अभी चेंज नहीं करना चाहते, लेकिन उसके ऊपर आप MPPT solar charge controller लगाना चाहते हैं, जिसका फ़ायदा हमें डेफिनेटली होता है, जिसकी वीडियो मैंने पहले बनाई है। स्मार्टन कंपनी और आशा पावर कंपनी दोनों ही टाइप के solar charge controller हैं, MPPT type के हैं और बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस देते हैं। तो इनमें से कोई भी आप लगा सकते हैं। स्मार्टन कंपनी वाला आप एक बैटरी और दो बैटरियों पर लगा सकते हैं। वहीं आशा पावर कंपनी का जो solar charge controller है आप चार बैटरियों तक के ऊपर कनेक्ट कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आशा पावर कंपनी वाला यहाँ पे लिया है और मेरा जो चार बैटरी का सिस्टम है इसके ऊपर मैंने इसे कनेक्ट किया है। हालांकि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा जो इन्वर्टर है इसके ऊपर मैं पाँच किलो वाट तक के पैनल लगा सकता हूं और चार किलो वाट तक का लोड चला सकता हूं। तो मेरे पास जो solar panel की कैपेसिटी है वो ज़्यादा है लोड से। लेकिन मार्केट के अंदर काफ़ी इन्वर्टर आपको ऐसे देखने को मिलते हैं, स्पेशली PWM के अंदर, जिसके ऊपर आप लोड तो ज़्यादा चला सकते हैं लेकिन जो solar panel है वो कम ही लगा सकते हैं। मान लीजिए आपका एक ऐसा इन्वर्टर है जिसके ऊपर आप डेढ़ किलो वाट तक का लोड चला सकते हैं, लेकिन पैनल जो है वो सिर्फ एक किलो वाट के लगा सकते हैं।
तो यहाँ पे अगर आप कंप्लीट लोड है वो solar panel पे रखना चाहते हैं, ग्रिड की जो सप्लाई है वो मिनिमम यूज करना चाहते हैं या बिल्कुल ही यूज नहीं करना चाहते, या इसके अलावा आपके यहाँ पे ग्रिड की जो सप्लाई है वो बहुत ही कम आती है, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, उसके ऊपर एक्स्ट्रा जो solar charge controller है वो लगा के उसके ऊपर एक्स्ट्रा पैनल लगा सकते हैं। एक किलो वाट के जो solar panel रहेंगे वो आप डायरेक्टली अपने इन्वर्टर के थ्रू लगा सकते हैं। और अगर मान लीजिए आप उसके ऊपर 500 वोट के पैनल लगाना चाहते हैं, जिसके लिए अगर आप एक बैटरी का इन्वर्टर है और स्मार्टन कंपनी वाला एमपीपीटी यूज़ करेंगे तो 500 वोट के पैनल है वो लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपका लोड 1500 वोट चलेगा, आपके पैनल भी 1500 वोट के हो जाएंगे। लेकिन 1500 वोट लोड आप 1500 वोट पैनल से नहीं चला सकते हैं, क्योंकि solar panel से आने वाली जो सप्लाई है वो हमें टोटली 1500 वोट नहीं मिलेगी। आप भी एक्स्ट्रा पैनल लगाना चाहते हैं तो मान लीजिए आपका जो लोड है वो डेढ़ किलो वोट है, तो उसके ऊपर आप कम से कम दो किलो वोट के पैनल जरूर लगाएं, तभी आपको उसका ज़्यादा फायदा मिलता है। और अब चलिए आपको बता देते हैं कैसे आपको इसको कनेक्ट करना है। तो कनेक्ट करने के लिए आपके पास में सबसे पहले दो वायर होनी चाहिए, जो कि आप सोलर कंट्रोलर से और बैटरी के ऊपर लगाएंगे। इसमें आपको एक तरफ रिंग टाइप के लेग लगाने हैं, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं, और दूसरी तरफ आप जो डायरेक्टली solar charge controller के अंदर लगाएंगे उस वायर को आप खुला भी छोड़ सकते हैं, लेकिन जो बैटरी के ऊपर कनेक्ट करेंगे उसके ऊपर आपको ये रिंग टाइप जो लेग है ये लगाने ही पड़ेंगे, क्योंकि आपकी जो वायर है वो बैटरी के साथ में कनेक्ट होगी, तो वहाँ पे वो जो वायर है वो ख़राब ना हो, इसलिए हम ये इसके ऊपर लगा देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, वैसे आपको लगाने हैं। तो इनके कनेक्शन कैसे करने हैं उसके लिए आपको डायग्राम से समझना पड़ेगा। लास्ट में मैं आपको हमारा जो solar charge controller है उसके भी कनेक्शन दिखाऊंगा, हालांकि उसकी बजाय आपको डायग्राम से ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे आपको solar charge controller के अंदर वैसे तो छः टर्मिनल देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको सबसे इम्पोर्टेंट जो है solar panel और बैटरी के, इनको ध्यान रखना है। solar panel के जो टर्मिनल है वो तो आप बड़ी आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। solar panel से दो वायर आएगी पॉजिटिव नेगेटिव की, वो आपको यहाँ पे कनेक्ट कर देनी है। और बैटरी की जो वायर रहेगी वो आपको पैरेलल में लगानी है, यानी कि आपका जो इन्वर्टर है उसके ऊपर आपकी बैटरी लगी हुई है, वहीं से उन बैटरियों के ऊपर से ही आपको वायर को उठाना है और डायरेक्ट solar charge controller के अंदर लगा देना है। और अब इसके अंदर जो एक्स्ट्रा आपको दो टर्मिनल देखने को मिलेंगे ये है ग्रिड की सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए। अगर आप इसके अंदर ये लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जो आपके इन्वर्टर के अंदर इनपुट की जो लाइन जाएगी उसको इसके ऊपर कनेक्ट करना होगा, लेकिन ये आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आपका जो सोलर इन्वर्टर है उसके अंदर भी अगर ये सेटिंग है कि आप ग्रिड की सप्लाई को वहाँ से डिस्कनेक्ट कर सकते हैं तो उसके अंदर आप ये सेटिंग कर सकते हैं। अदरवाइज आप solar charge controller की मदद से भी आप अपनी ग्रिड की सप्लाई को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपकी बैटरी फुल चार्ज हो जाती है तो उस कंडीशन में solar charge controller आपकी ग्रिड की सप्लाई को यूज नहीं करता है, आपका जो लोड है वो सोलर से ही चला देता है और आपकी बैटरियाँ भी सोलर से ही चार्ज हो जाएगी। तो ये सेटिंग आप solar charge controller के अंदर भी कर सकते हैं और आपके सोलर इन्वर्टर के अंदर भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके इन्वर्टर के अंदर ये सेटिंग नहीं है तो आप solar charge controller की मदद से भी ये काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ़ायदा आपको मिलेगा, आपकी सोलर की पावर ज़्यादा यूज होगी और आपका बिजली का बिल काफ़ी कम होगा, इसीलिए आप solar charge controller का उपयोग कर सकते हैं। अगर इसके बारे में अभी भी आप कुछ और डिटेल में पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कौन सा कंट्रोलर किस पे आप लगाना चाहते हैं, तो कंप्लीट जानकारी आप हमसे पूछ सकते हैं हमारे फेसबुक पेज के ऊपर। हमारा दूसरा जो चैनल है सोलर एनर्जी फॉरएवर, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पर भी सोलर से रिलेटेड वीडियो आते हैं और उसी का हमने पेज बनाया है फेसबुक के ऊपर। वहाँ पे आप अपना कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, डायरेक्टली हम वहाँ पे आपका रिप्लाई दे देते हैं। और इसके अलावा हमें इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।